कल मैंने अपने परिवार के साथ फिल्म आर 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 देखी वैसे इस फिल्म को किसी के प्रचार की जरूरत नहीं है ये अल्वीडी सारे existing records तोड रही है और नए बना रही है लेकिन देश भक्ती की भावना से भरी हुई ये फिल्म देश की संस्कृति, अस्मिता, गर्मा, एकता को बढ़ावा देती हुई अच्छे आर्ट को, कल्चर को बढ़ावा देती हुई ये फिल्म जब भी कोई सचा भारतिय देखेगा तो वो यही चाहेगा कि इसकी प्रशंसा में दो शब्त कहे तो जो ये सदर्म की दो हीरोज हमारे सोतंतता सेनानी हुए है भीम और राम, इनकी ये कहानी देखे हमें ये लगता है कि ऐसे ना जाने कितने अंसंग हीरोज रहे होंगे लेकिन आज की दुनिया में भी ऐसे बहुत सारे अंसंग हीरोज है जिनके बारे में में स्ट्रीम मीडिया आपको कभी नहीं बताएगी जैसे कि इस फिल्म के जो राइटर है श्री केवी विजेंदर परसाद जी उन्होंने आज तक कि सबसे सफल फिल्म में हमारी इंडस्ट्री को दी है 80 साल की उमर में भी वो इंडिया के सबसे बिजी राइटर है और बाकी लिखते होंगे स्क्रिप्ट 6 महीने, 2 साल, 5 साल या 10 साल में वो 15 दिन में ही लिख देते हैं और उनको जब भी मिलते हैं तो ऐसा पूरा इंसान पैशन से भर जाता है और मुझे लगता है कि हमारी इंडस्ट्री में उनसे ज़ादा पदम भी मुशन या उससे भी बढ़के कोई सम्मान होता है वो डिजर्व नहीं करता और ये उनकी जरूरत नहीं है ये हमारी जरूरत है, हम युवाओं की जरूरत है कि हमारे पास ऐसे आदर्श हो ताकि आगे चलकर इंडस्ट्री में ऐसे और लोग आएं बागे इस फिल्म के हर कलाकार ने बहुत अच्छा काम किया है NTR जी, राम चरन जी बहुत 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 बहुतरीन काम किया और इस फिल्म के जो डारेक्टर हैं उनके बारे में तो क्या ही कहें उनकी कोई तारिफ करना भी ऐसे होगा जैसे सूरज को दिया दिखाने जैसी बात होगी तो राजा मतलब के किंग, so all we can say is long live the king थैंक यू फॉर आरारार